The social animal एक काल्पनिक युगल की कथा के माध्यम से निर्णय लेने में हमारे अचेतन विचारों के प्रभाव को रोशन करने के लिए सामाजिक विज्ञान अनुसंधान का उपयोग करता है। डेविड ब्रूक्स, न्यूयॉर्क टाइम्स के एक स्तंभकार, गैर फिक्शन के साथ फिक्शन को मिलाना पसंद करते हैं। इस पुस्तक में वह काल्पनिक जोड़े हेरोल्ड और एरिका को सुखी जीवन देकर इसे पूरा करता है। हेरोल्ड और एरिका के विकास और परिणामों के लिए प्रासंगिक वैज्ञानिक अनुसंधान लेखक द्वारा उद्धृत किए गए हैं क्योंकि वह अपने पात्रों के जीवन पथ की जांच करता है। जिन परिवारों में हेरोल्ड और एरिका का पालन पोषण हुआ, वे एक दूसरे से भिन्न हैं। अलग अलग सामाजिक, आर्थिक और शैक्षिक मूल होने के बावजूद उनमें कई गुण समान हैं। दोनों भरोसेमंद और ईमानदार हैं। हर कोई अपनी खामियों को स्वीकार करके और बाधाओं का सामना करते हुए अपने जीवन में सफल होता है। हेरोल्ड और एरिका चिंतनशील, सहानुभूतिपूर्ण और अंतर्दृष्टि से संपन्न है जिसे कक्षा में हासिल नहीं किया जा सकता है। किस बात ने उन्हें विकसित होने और फलने फूलने में मदद की? हमारा अधिकांश व्यवहार हमारे अचेतन मन से प्रभावित होता है। हमें पता चलता है कि हेरोल्ड और एरिका ने the social animal में सकारात्मक चरित्र गुणों और स्ट्रीट स्मार्ट का एक शक्तिशाली मिश्रण कैसे विकसित किया। इस पुस्तक से मैंने ये तीन शिक्षाएं सीखी। सीखना आगे, पीछे और बगल के कदमों की एक श्रृंखला है, ये रैखिक नहीं है। नई आदतों और व्यवहारों को विकसित करने की कोशिश करते समय अपने पर्यावरण को बदलने से इच्छाशक्ति का उपयोग करने से ज़्यादा फायदेमंद होता है। एक विकल्प बनाते समय मनुष्य सात अचेतन संरचनाओं का उपयोग करके एक विकल्प तैयार करता है जिसे अगर फिर नियम के रूप में जाना जाता है। हर क्रिया का प्रभाव दूसरों पर पड़ता है। अपने आप को और उन अरबों लोगों को बेहतर ढंग से समझने के लिए जिनके साथ हम इस दुनिया में रहते हैं, आइए अपने मन के अंदर एक नज़र डालें। पाठ एक, सीखने के लिए पुनरावृत्ति, खोज और जुड़ाव सभी आवश्यक हैं। सुश्री टेलर, हाई स्कूल में हेरोल्ड की अंग्रेजी शिक्षक, ने एडिथ हैमिल्टन की द ग्रीक वे की एक प्रति उनके हाथ में थमा दी। उसने कहा, यह आपको महानता के लिए प्रेरित करेगा। इस छोटी सी किताब को पढ़ने के बाद हेरोल्ड को किसी गहरी और पुरानी चीज से जुड़ाव महसूस हुआ। जिज्ञासा ने उसे जकड़ लिया, जो गहन सीखने की प्रक्रिया में पहला कदम है। फिर सुश्री टेलर ने प्राचीन ग्रीस के बारे में अधिक जानने में हेरोल्ड की रुचि को और प्रोत्साहित किया। उसने उसे इस विषय पर पांच अन्य पुस्तकों का पता लगाने और पढ़ने के निर्देश दिए। उसने बाद में हेरोल्ड को उसके परिश्रम के लिए धन्यवाद दिया। कैरल ड्वेक के शोध के अनुसार, लोगों को अधिक मेहनत करने के लिए प्रोत्साहित करना अन्यथा उन्हें ऐसा करने के लिए प्रेरित करेगा। सुश्री टेलर ने तब हेरोल्ड को अपने नए ज्ञान को स्वचालित करने के लिए अब तक जो कुछ भी अध्ययन किया था, उस पर जाने का निर्देश दिया। पहली बार ताज़ा सामग्री पढ़ने के बाद हमें हर पहलू पर विचार करना चाहिए। प्रत्येक बात की पुनरावृत्ति के साथ सूचना अधिक स्वचालित और आदी हो जाती है। इस बात पर विचार करें कि पहली बार वाहन चलाने की तुलना में आज वाहन चलाने के लिए कितने सचेत विचार की आवश्यकता है। अंत में सुश्री टेलर ने हेरोल्ड को एक नोटबुक में लिखने का निर्देश दिया कि उसने क्या सीखा है, एक अभ्यास जिसमें वह ग्रीक जीवन के बारे में अपने विचारों को शामिल करेगा।
हेरोल्ड ने विभिन्न दृष्टिकोणों से सामग्री का अध्ययन करने में लंबा समय बिताया और सुश्री टेलर ने सोचा कि उनकी बुद्धि अब इस विषय पर एक उत्कृष्ट पेपर लिखने के लिए तैयार है। सीखने का सबसे अच्छा तरीका यही है। जैसे जैसे आप किसी भी चीज़ की गहराई से जाँच करते हैं, आप अपने जीवन के अन्य पहलुओं के साथ बिंदुओं को जोड़ना शुरू करते हैं। पार्ट दो, हमें उस तरीके का लाभ उठाना चाहिए जिससे हमारा पर्यावरण हमारे कार्य करने के तरीके को प्रभावित करता है। हेरोल्ड की तुलना में एरिका के प्रारंभिक शैक्षिक अनुभव बहुत विविध थे। अपनी एकल मां के रोजगार की स्थिति में उतार चढ़ाव के कारण उसने बार बार स्कूल बदले। दंपति एक मध्यवर्गीय उपनगरीय समुदाय में रहने और हर महीने भीतरी शहर में रिश्तेदारों के फर्श पर रहने के बीच बारी बारी से रहते थे। एरिका ने एक प्रायोगिक शिक्षा अकादमी के बारे में सीखा, जब वह एक पब्लिक स्कूल में आठवीं कक्षा की छात्रा थी। बढ़ती गरीबी का मुकाबला करने के लिए स्कूल के संस्थापक का उद्देश्य निम्न श्रेणी के युवाओं को एक ऐसी सेटिंग में उजागर करना था जो एक उपलब्धि संस्कृति को बढ़ावा देती थी। युवा एरिका इस अवधारणा के अंतर्निहित मनोविज्ञान या समाजशास्त्र से अनभिज्ञ थी, लेकिन वह समझती थी कि अपने दैनिक प्रभावों में बदलाव किए बिना वह खुद को विकसित नहीं कर सकती थी। दाखिले के चयन के लिए लॉटरी का सहारा लिया गया, लेकिन एरिका इस बात पर अड़ी हुई थी कि वह जो भी दाखिल करेगी। उसने अपना नारा सुनाया, मैं मजबूत हूँ। हर बार उसने आईने में देखा। एरिका अकादमी में प्रवेश करने और बोर्ड के लिए एक ठोस तर्क देने के बाद स्वीकार करने में सक्षम थी। एरिका ने अपने पर्यावरण में सुधार करके अपने जीवन के समग्र प्रक्षेपवक्र में सुधार किया। पार्ट तीन, सात संरचनाओं का हमारे विकल्पों पर अचेतन प्रभाव पड़ता है। मानव निर्णयों को प्रभावित करने वाली सात अचेतन संरचनाओं की पहचान व्यवहारिक अर्थशास्त्रियों द्वारा की गई है। प्राइमिंग, एंकरिंग, फ्रेमिंग, अपेक्षा, जड़ता, उत्तेजना और नुकसान से बचना। लुभाने वाले शब्दों या वाक्यांशों के रोजगार को प्राइमिंग के रूप में जाना जाता है। उदाहरण के लिए, परीक्षण प्रतिभागियों ने बुजुर्गों से संबंधित वाक्यांशों की एक सूची, जैसे बिंगो, फ्लोरिडा और प्राचीन, पढ़ने के बाद कमरे से बाहर निकलते समय अधिक धीमी गति से चले। एक दूसरे अनुमान के रूप में, एंकरिंग सब कुछ एक ज्ञात सापेक्ष आधार रेखा से तुलना करती है। पचहत्तर डॉलर की शराब की बोतल वॉलमार्ट शेल्फ पर एक बाहरी है, लेकिन एक शानदार रेस्तरां में उचित लगती है। जड़ता के कारण हम एक ही क्रिया को दोहराते रहते हैं। क्या आप किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जो रोज सुबह नाश्ते में दलिया खाता है क्योंकि उसने हमेशा ऐसा ही किया है? परिवर्तन के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जिसे हम तब संरक्षित करते हैं जब हम सहज होते हैं। इच्छा की उत्तेजना एक कारण है कि आकर्षक महिलाएं पुरुषों के लिए बाजार बनाती हैं।
जब हम उत्तेजित होते हैं तो हम अधिक आवेगपूर्ण व्यवहार करते हैं। और अंत में, किसी को हारने में मज़ा नहीं आता। हम डूबती हुई इक्विटी बेचते हैं जो नुकसान से बचने के कारण अतीत में मुनाफा कमाती थी। हमें चिंता है कि सौदे से पैसा बनाने के बजाय हम वास्तव में पैसा खो सकते हैं। ये अनुमान हमारे अचेतन विचारों द्वारा संचालित होते हैं क्योंकि हमारे चेतन मन इस बात से अवगत नहीं होते हैं कि पृष्ठभूमि में क्या चल रहा है। अब जब आप उनके अस्तित्व के बारे में जानते हैं तो आप पूछ सकते हैं कि क्या वे आपके निर्णयों को प्रभावित कर रहे हैं। निश्चित रूप से उन व्यक्तियों के लिए एक उपयोगी पुस्तक है जो इस बात में रुचि रखते हैं कि लोग कैसे व्यवहार करते हैं और कैसे परिस्थितियों का निर्माण करते हैं जो उत्कर्ष का समर्थन करते हैं। The social animal में शामिल विषयों में पालन पोषण, शिक्षा, प्रेम, परिवार, संस्कृति, सफलता, विवाह, राजनीति, नैतिकता, बुढ़ापा और मृत्यु शामिल हैं। जीवन की इस संपूर्ण परीक्षा में सभी के लिए कुछ न कुछ है।